आपका स्वागत है हमारे YouTube channel study of life by Rajesh sir. जैसा कि थंबनेल देखकर आपको पता लग गया होगा, आज हम बात करेंगे इंटरमीडिएट के बायोलॉजी के बारे में। इंटरमीडिएट के बायोलॉजी चैप्टर नंबर थ्री की बात करेंगे, जिसका नाम है ह्यूमन रिप्रोडक्शन यानी कि मानव जनन। उसके कुछ एमसीक्यूज लेकर उपस्थित हुए हैं आपके सामने। आपको मेरी वीडियो लगे तो लाइक करना और वीडियो में लास्ट तक बने रहना, ताकि आपको कुछ नई चीज़ें सीखने को मिल पाएँ या पुरानी चीज़ें सीखने को मिल पाएँ। तो हम बात करते हैं, पहले ह्यूमन के बारे में जान लेते हैं, मनुष्य है क्या। देखिए, अगर हम जनन के माध्यम से कहें तो मनुष्य में लैंगिक द्विरूपता पाई जाती है। मनुष्य में लैंगिक द्विरूपता पाई जाती है, यानी कि सेक्सुअल डाइमार्फिज्म पाई जाती है। ये कैसा होता है, इसको बाहर से देखने से ही हम पता लगा लेंगे ये नर है या मादा है। सेक्सुअल डाइमार्फिज्म का मतलब होता है मेल एंड फीमेल को बाहर से पहचानना। मनुष्य कैसा है? यूनिसेक्सुअल एनिमल है। कैसा है? यूनिसेक्सुअल प्राणी है। तीसरे पॉइंट की बात करें तो जो मनुष्य होता है वो सजीव प्रजनक या जरायुजी, जिसे इंग्लिश में कहते हैं विविपेरस, यानी कि बच्चों को जन्म देने वाले जंतु होते हैं। अगर ह्यूमन की बात करें तो उनका प्राइमरी सेक्स का जो ऑर्गन होता है वो टेस्टिस होते हैं, और मनुष्य का टेस्टिस होता है, मनुष्य में मेल का टेस्टिस तथा फीमेल का ओवरी जो होता है प्राइमरी सेक्स ऑर्गन होता है। टेस्टिस में और ओवरी में गैमेटोजेनेसिस का प्रोसेस होता रहता है, जिसमें स्पर्मेटोजेनेसिस जो होता है वो टेस्टिस में होता है, जिसके माध्यम से स्पर्म का फॉर्मेशन होता है, निर्माण होता है, और ओवरी में ऊजेनेसिस के द्वारा अंडाणु का निर्माण यानी कि ओवा का निर्माण होता है। यहाँ पर समसूत्री तथा अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा गैमीट्स का फॉर्मेशन होता है। इस प्रोसेस को गैमेटोजेनेसिस कहा जाता है। तो हम पहले क्वेश्चन की बात करेंगे, कुछ सामान्य जानकारी थी इस चैप्टर से। पहले क्वेश्चन की बात करेंगे। हमारा पहला क्वेश्चन है, हमारा पहला क्वेश्चन है एंड्रोजन, सॉरी, हमारा पहला क्वेश्चन है एंड्रोजन स्रावित होता है लीडिंग कोशिकाओं द्वारा, सर्टोली कोशिकाओं द्वारा, स्पर्मेटिड्स द्वारा, इनमें से कोई नहीं। आप लोग जो हमारी वीडियो देख रहे हैं, आप लोग एक पेन और कॉपी लेकर बैठ जाएं और जो भी क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं उन्हें नोट करें और उनका ऑप्शन उसके सामने अवश्य लिख लें। तो एंड्रोजन स्रावित होता है लीडिंग कोशिकाओं द्वारा। एंड्रोजन हार्मोन्स जो होता है वो लीडिंग कोशिकाओं द्वारा स्रावित होता है और यह मेल सेक्स हार्मोन्स को स्रावण करता है। जो लीडिंग कोशिकाएं होती हैं वो इंडोक्राइन ग्लैंड की तरह कार्य करती हैं, इंडोक्राइन सेल की तरह कार्य करती हैं और नरलिंग हार्मोन्स यानी कि मेल सेक्स हार्मोन का फॉर्मेशन करती हैं, जिसे एंड्रोजन कहा जाता है। लीडिंग कोशिकाओं का दूसरा नाम होता है इंटरस्टिशियल सेल। इनका दूसरा नाम आपको बुक में मिल जाएगा, एनसीईआरटी के बुक्स में, उसे इंटरस्टिशियल सेल भी कहा जाता है। तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे।
क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो, स्त्री में अंतर्रोपण के समय भ्रूण किस अवस्था में होता है? तो आपने एम्ब्रियोजेनेसिस पढ़ा होगा, उसमें आपने देखा होगा कि जो क्रम चलते रहते हैं निषेचन के बाद, फर्टिलाइजेशन के बाद, तो निषेचन के बाद क्या अवस्था आती है? पहले होता है जायगोट बनता है, जायगोट के बाद मोरुला, फिर ब्लास्टुला अवस्था होती है, इसके बाद में गैस्टुला होती है। तो देखिए आपका ऑप्शन दिया है कि option number A morula, option number B blastula अवस्था, ऑप्शन नंबर सी गैस्टुला अवस्था, ऑप्शन नंबर डी जायगोट अवस्था। आपका सही ऑप्शन कमेंट करके जरूर बताएं। स्त्री में अंतर्रोपण के समय भ्रूण किस अवस्था में होता है? तो जो इम्प्लांटेशन यानी कि अंतर्रोपण होता है स्त्री में, वो सातवें दिन होता है, निषेचन के सातवें दिन। सातवें दिन तक यह जो स्ट्रक्चर होती है, भ्रूण जो होता है वो ब्लास्टुला अवस्था में पहुंच जाता है। तो आपका ऑप्शन सही हो जाता है option number B blastula. Okay, next question की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर तीन, सॉरी क्वेश्चन नंबर तीन, ग्राफियन पुटिका पाई जाती है। ग्राफियन पुटिका पाई जाती है जिसे इंग्लिश में कहते हैं फोलिकल, ग्राफियन पुटिका यानी ग्राफियन फोलिकल्स पाई जाती हैं। ऑप्शन नंबर ए स्तनियों के अंडाशय में, ऑप्शन नंबर बी मेढक के अंडाशय में, ऑप्शन नंबर सी लसिका गांठों में, ऑप्शन नंबर डी स्तनियों की प्लीहा में। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा स्तनियों के अंडाशय में। अंडाशय की काट देखने पर आपको कुछ उभार, छोटी छोटी संरचनाएं गोल गोल नजर आती हैं, उन्हें ग्राफियन पुटिका कहा जाता है, जिसमें ऊजेनेसिस के माध्यम से यानी कि अंडाणुजनन के माध्यम से ओवम का फॉर्मेशन होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे हम, क्वेश्चन नंबर चार। तो चौथा क्वेश्चन हमारा है कि अपरा की भूमिका होती है। अपरा की भूमिका की बात करें, अपरा की भूमिका होती है भ्रूण की वृद्धि के लिए आवश्यक पदार्थ प्रदान करना या भ्रूण को आघातों से बचाना। नंबर तीन ऑप्शन सी तंत्रिका आवेगों को ले जाना, संग्रहकारी अंगों की भांति कार्य करना। ओके, यहाँ पर ढका हुआ है, अंगों की भांति कार्य करना। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा भ्रूण, भ्रूण की वृद्धि के लिए आवश्यक पोषक, आवश्यक पदार्थ प्रदान करना, क्योंकि इसके माध्यम से ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, न्यूट्रिटिव पदार्थ, ब्लड आ जा सकता है। अपरा यानी कि प्लेसेंटा होता है जो भ्रूण को मां के गर्भ से अटैच करने का कार्य भी करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे हम, क्वेश्चन नंबर पाँच की, सॉरी क्वेश्चन नंबर पाँच, ये क्या कर रहा है, सॉरी, क्वेश्चन नंबर पाँच, ब्लास्टुला अवस्था में भ्रूण को सर्वप्रथम गर्भाशय से जोड़ने का कार्य निम्न में से कौन सी झिल्ली करती है? क्वेश्चन कह रहा है कि ब्लास्टुला अवस्था में भ्रूण को सर्वप्रथम गर्भाशय से जोड़ने का कार्य निम्न में से कौन सी झिल्ली करती है? तो यहाँ पर एमनियोन, अपराकोरियोन या योक सैक, अलांटोइस। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा अपरा कोरियोन, क्योंकि ह्यूमन में जो प्लेसेंटा होता है वो कोरियोनिक प्लेसेंटा होता है। इम्प्लांटेशन के समय जो ट्रोफोब्लास्ट सेल होती हैं वो इंडोमेट्रियम से धंस जाती हैं और अपरा कोरियोन का फॉर्मेशन करती हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे हम। Question number six, sorry question number six, मनुष्य का भ्रूण सुरक्षित रहता है। मनुष्य का भ्रूण सुरक्षित रहता है एमनियोटिक गुहा में, पेरिटोनियल गुहा में, प्लूरल गुहा में या अलांटोइस द्वारा। तो यहाँ पर सही ऑप्शन हो जाएगा आपको एमनियोटिक कैविटी यानी कि एमनियोटिक गुहा में। जो भ्रूण होता है वो माँ के गर्भाशय में एमनियोटिक कैविटी में फ्लूइड में तैरता रहता है, जिसे एमनियोटिक फ्लूइड कहा जाता है। इस एमनियोटिक फ्लूइड से ही इंजेक्शन के माध्यम से जो फ्लूइड निकाला जाता है उसके, उसमें पाई जाने वाली बार बॉडी यानी कि जो बार काय होती हैं उनके माध्यम से लिंग परीक्षण भी किया जाता है। इसे एमनियोसिंथेसिस भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे हम। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सात। क्वेश्चन नंबर सात, मानव अंडाशयी चक्र के 28 दिन में अंडोत्सर्ग किस दिन होता है? तो ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है। चक्र के पांचवें दिन, चक्र के पहले दिन, चक्र के चौदहवें दिन या चक्र के अट्ठाईसवें दिन। अंडोत्सर्ग यानी कि ओवुलेशन। ओवुलेशन का प्रोसेस जब होता है वो मेंस्ट्रुअल साइकिल यानी कि अंडाशयी चक्र के चौदहवें दिन होता है, तो इसलिए ऑप्शन सही हो जाता है आपका option number three. Option number three आपका ऑप्शन सही हो जाता है। चौदहवें दिन अंडोत्सर्ग होता है, चौदह दिन होता है, कभी कभी पंद्रह दिन हो जाता है, तो यहाँ पर ऑप्शन जो है वो चौदह दिन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number eight, sorry question number eight, मध्य चक्र किसका लक्षण है? मध्य चक्र यानी कि एस्ट्रस साइकिल। तो यहाँ पर आपको बता दें जो ह्यूमंस होते हैं यानी कि प्राइमेट्स होते हैं, प्राइमेट्स में मेंस्ट्रुअल साइकिल चलती है। अन्य प्राइमेट्स को छोड़कर जितने भी जीव हैं, स्तनधारी हैं, उनमें मध्य चक्र चलता है। तो यहाँ पर ऑप्शन देखिए, स्तनियों में, स्तनियों का मध्य चक्र किसका लक्षण है? स्तनियों का, स्तनी मादाओं का, मानव मादाओं का, प्राइमेट्स के अलावा सभी स्तनी मादाओं का। तो आपका सही ऑप्शन हो जाएगा प्राइमेट्स के अलावा सभी स्तनी मादाओं का।
ठीक है, आपका सही ऑप्शन है प्राइमेट्स के अलावा सभी स्तनी मादाओं का। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे हम। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर नौ, वीर्य यानी कि सीमन में उपस्थित लाइटिक एंजाइम है। तो जो सीमन होता है, सीमन में एक एंजाइम पाया जाता है जो कोरोना रेडिएटा तथा जोना पेलुसिडा को रेप्चर्ड या गलाने का कार्य करता है, उसे लाइटिक एंजाइम कहा जाता है। देखिए ऑप्शन आपका लाइगेज होता है या एस्ट्रोजनेज होता है या हाइलो एल्यूरोनिडेज या एंडोजिनेज होता है। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा हाई एल्यूरोनिडेज। हाई एल्यूरोनिडेज आपका सही ऑप्शन हो जाएगा, option number three. Next question की बात करेंगे हम, क्वेश्चन नंबर दस की। क्वेश्चन नंबर दस, अंडोत्सर्ग किस हार्मोन्स के नियंत्रण में होता है? अंडोत्सर्ग जो होता है किस हार्मोन्स के नियंत्रण में होता है? तो क्वेश्चन नंबर दस जो है उसमें देखिए ऑप्शन आपके हैं टी एस एच या ए सी टी एच या F S H and L H या ए डी एच। तो ए डी एच जो होता है वो एंटी डायूरेटिक हार्मोन्स होता है। ये हमारे जो यूराइन होता है, यूराइन के कंसंट्रेशन को कम या ज़्यादा करता है। तो ये जो फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स तथा ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन्स यानी कि एफ एस एच और एल एच, ये दो हार्मोन्स मिलकर क्या करते हैं, अंडोत्सर्ग को नियंत्रित करते हैं। जब एफ एस एच का लेवल नीचे गिरता है तभी ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन्स जो होता है, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन्स, उसका लेवल इंक्रीज होता है, जिस वजह से चौदहवें दिन जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है उसके चौदहवें दिन अंडोत्सर्ग होता है। तो यहाँ पर दो हार्मोन्स होते हैं, एफ एस एच तथा ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन्स, इसलिए ऑप्शन आपका सी सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे हम, क्वेश्चन नंबर ग्यारह की। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, पुरुषों के वृषण में नर हार्मोन्स का स्रावण करने वाली कोशिकाएं हैं। अभी हमने आपको क्वेश्चन नंबर पहला यहीं से स्टार्ट किया था तो उसमें बताया था। तो पुरुषों के वृषण में नर हार्मोन्स का स्रावण करने वाली कोशिकाएं होती हैं, लीडिंग कोशिकाएं होती हैं, सर्टोली कोशिकाएं होती हैं, स्पर्मेटिड्स होती हैं या कार्पस ल्यूटियम होती हैं। यहाँ पर सही ऑप्शन आप कमेंट कीजिए। तो देखिए अभी हमने थोड़ी देर पहले आपको बताया था कि लीडिंग कोशिकाएं जो होती हैं वो एंड्रोजन हार्मोन्स को स्रावित करती हैं, जिसे हम नर हार्मोन्स भी कहा जाता है, जिसे हम नर हार्मोन्स कहते हैं। तो लीडिंग सेल्स जो होती हैं उन्हें इंट्रास्टिशियल सेल भी कहा जाता है और ये वृषण में पाई जाती हैं। कहाँ पाई जाती हैं? वृषण में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, अगर आपको वीडियो सही लग रही हो तो आप वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और फ्री में NCERT पढ़ने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कि शुक्राणु में माइटोकॉन्ड्रिया कहाँ होते हैं? शुक्राणु में माइटोकॉन्ड्रिया कहाँ होते हैं? पुच्छ में, एक्रोसोम में, मध्य भाग में या शीर्ष में? सही ऑप्शन कमेंट कीजिए फटाफट। तो देखिए यहाँ पर शुक्राणु की संरचना भी दिखाई दे रही है। हेड पार्ट है, मिडिल पार्ट है। तो मिडिल पार्ट में आपको माइटोकॉन्ड्रिया दिखाई दे रहे होंगे। मिडिल पार्ट में माइटोकॉन्ड्रिया है, जिसे एनर्जी सोर्स फॉर स्विमिंग कहते हैं। जब ये सीमन में आता है और इंजेक्शन के समय ये सीमन जब वेजाइना ट्रैक में छोड़ा जाता है तो यहाँ से ये तैरने के लिए जो एनर्जी नहीं मिलती है वो माइटोकॉन्ड्रिया से ही मिलती है। इसे स्विमिंग के लिए एनर्जी सोर्स जो होता है वो माइटोकॉन्ड्रिया होता है। और ये कहाँ पाए जाते हैं? मिडिल पीस में पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाते हैं? मिडिल पीस में। तो यहाँ पर आपका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? मध्य भाग में पाए जाते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया कहाँ पाए जाते हैं? मध्य भाग में। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे हम। क्वेश्चन नंबर तेरह, सॉरी क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करेंगे। तेरह यानी कि थर्टीन। स्त्रियों में निषेचन कहाँ होता है? स्त्रियों में निषेचन कहाँ होता है? गर्भाशय में, योनि में, फेलोपियन नलिका में, अंडाशय में। सही ऑप्शन जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए आप लोग। तो देखिए आपको बता दें कि गर्भाशय की जो फेलोपियन नलिका होती है वो ओविडक्ट यानी कि अंडवाहिनी का मध्य भाग होता है, जिसे फेलोपियन नलिका कहा जाता है। इसका जो गर्भाशय से जुड़ा भाग होता है उसे इस्थमस कहा जाता है और जो अंडाशय से जुड़ा भाग होता है उसे फिम्ब्रिएट फनल कहते हैं। ठीक है, तो इसका सही ऑप्शन जो हो जाएगा वो फेलोपियन नलिका हो जाएगा। ओके, फेलोपियन नलिका में ही फर्टिलाइजेशन होता है, जिस वजह से हेप्लॉइड गैमीट डिप्लॉइड जाइगोट का फॉर्मेशन करते हैं और उससे आगे क्रिया एम्ब्रियोजेनेसिस के द्वारा कंप्लीट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर चौदह, सॉरी क्वेश्चन नंबर चौदह भाग जाता है क्वेश्चन। सर्टोली कोशिकाएं, सर्टोली कोशिकाएं में कहाँ होती हैं? सर, सॉरी टाइपिंग करने में गलती हो गई। सर्टोली कोशिकाएं कहाँ होती हैं? ठीक है, सर्टोली कोशिकाएं कहाँ होती हैं? गर्भाशय में, वृषण में, थायराइड ग्रंथि में, अंडाशय में। तो आपका सही ऑप्शन हो जाएगा वृषण में। जो सर्टोली कोशिकाएं होती हैं वो वृषण में पाई जाती हैं। यहाँ पर आपको चित्र दिखाया जा रहा होगा। चित्र में जो रेड कलर की, यहाँ पे देखो हम जो बना रहे हैं, हाँ लंबे कलर की, ये देखिए जो कोशिकाएं हैं, जो ये वाली कोशिकाएं देखिए, ये जो सेल दिख रही हैं, ये जो होती हैं लंबे आकार की सेल्स, तो इन्हें कहा जाता है सर्टोली सेल्स। इनका कार्य होता है, इनका कार्य होता है स्पर्म को न्यूट्रिशन देना। जब स्पर्मेटोजेनेसिस के माध्यम से शुक्राणु यानी कि स्पर्म का फॉर्मेशन होता है, फिर यह जो होते हैं वो सर्टोली कोशिकाओं से ही न्यूट्रिशन लेकर वृद्धि करते रहते हैं जब तक इनका स्खलन नहीं होता है।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सॉरी क्वेश्चन नंबर पंद्रह, स्त्री का क्लाइटोरिस होता है। क्लाइटोरिस जो होता है वो वेजाइना के अग्र सिरे पर ऊपर की ओर एक घुंडीनुमा संरचना होती है। ठीक है, आपकी जानकारी के लिए बता दें, ऑप्शन नंबर ए नर के सेशन के समजात, नर के सेशन के समरूप, या निरर्थक अंग, या एक अपवृद्धि। तो यहाँ पर सही ऑप्शन जो हो जाएगा वो हो जाएगा नर के सेशन के समजात। जो लिंग होता है क्लाइटोरिस होता है वो नर के सेशन के समजात होता है स्त्रियों में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number sixteen, question number sixteen, progesterone hormones का स्रावण किसके द्वारा होता है? क्वेश्चन है प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन्स का स्रावण किसके द्वारा होता है? Corpus callosum, corpus luteum, corpus uteri, corpus albicans. जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए। तो आपका सही ऑप्शन हो जाएगा option number B, corpus luteum. Corpus luteum जो सेल्स होती हैं वो अंडाशय में पाई जाती हैं और ये इंडोक्राइन ग्लैंड की तरह कार्य करती हैं, यानी कि अंतःस्रावी ग्रंथि की तरह कार्य करती हैं और इससे हार्मोन्स निकलता है प्रोजेस्टेरॉन, जो प्रेगनेंसी बनाए रखने के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। जब फर्टिलाइजेशन नहीं होता है तो कार्पस ल्यूटियम जो होता है वो कार्पस एल्बुकेंस में बदलकर धीरे धीरे डिजनरेट हो जाती है और प्रोजेस्टेरॉन का लेवल नीचे गिर जाता है, जिस वजह से ऋतुस्राव चालू होता है और ऋतुस्राव के बाद न्यू मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, लीडिंग कोशिकाएं पाई जाती हैं यकृत में, अंडाशय में, वृषण में या आमाशय में। तो लीडिंग कोशिकाएं जो होती हैं, लीडिंग कोशिकाएं जो होती हैं वो वृषण में पाई जाती हैं और इन्हें इंटरस्टिशियल सेल भी कहा जाता है और एंड्रोजन का, एंड्रोजन जो हार्मोन्स होता है उसका स्रावण करती हैं। तो ये क्वेश्चन तीन प्रकार से बनता है कि वृषण लीडिंग सेल्स कहाँ पाई जाती हैं, वृषण में पाई जाती हैं। लीडिंग सेल्स से कौन सा हार्मोन्स निकलता है, तो वो एंड्रोजन हार्मोन्स निकलता है। एंड्रोजन हार्मोन्स को लिंग हार्मोन्स भी कहा जाता है। और जो हमारे लैंगिक, द्वितीयक लैंगिक लक्षण होते हैं उसके लिए कौन सा रिस्पॉन्सिबल होता है, तो वो होता है लीडिंग हार्मोन्स। लीडिंग हार्मोन्स की वजह से पुरुषों में कंधे चौड़े हो जाते हैं, दाढ़ी मूछ आ जाती है और वृषण में शुक्राणु जनन भी प्रेरित होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर अठारह, ग्राफन पुटिकाएं कहाँ होती हैं? ग्राफिन पुटिकाएं कहाँ होती हैं? अभी थोड़ी देर पहले ग्राफिन पुटिकाओं से क्वेश्चन आया था कि ग्राफिन पुटिकाएं कहाँ पाई जाती हैं। फिर से क्वेश्चन आया है ग्राफिन पुटिकाएं कहाँ होती हैं। मनुष्य के थायराइड में, स्त्री के अंडाशय में, पुरुष के पुरुष के वृषण में या मेढक के आमाशय में। जल्दी जल्दी ऑप्शन कमेंट कीजिए। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा स्त्री के अंडाशय में। स्त्री के अंडाशय में ग्राफिन पुटिकाएं पाई जाती हैं, जिसमें अंडाणु का निर्माण होता है, यानी कि ओवम का फॉर्मेशन होता है ग्राफिन पुटिका के द्वारा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 है कि मोरुला परिवर्धन की अवस्था है। मोरुला परिवर्धन की अवस्था है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर उन्नीस कहता है मोरुला परिवर्धन की अवस्था है। युग्मनज एवं कोरक खंड के बीच की, रोपण व प्रसव के बीच की, कोरक खंड व गैस्ट्रुला के बीच की, रोपण के बाद की। तो युग्मनज यानी कि जायगोट होता है और कोरक खंड यानी कि ब्लास्टुला होता है। ठीक है, जो मोरुला अवस्था होती है वो देखो क्रम चलता है, क्रम होता है जाइगोट, मोरुला, ब्लास्टुला, गैस्ट्रुला। इसके बाद में ब्लास्टुला अवस्था में इम्प्लांटेशन यानी कि रोपण होता है और गैस्ट्रुला में तीन जर्म लेयर का निर्माण होता है, जिससे आगे चलकर हमारे विभिन्न अंगों का फॉर्मेशन होगा। तो मोरुला जो अवस्था होती है वो सोलह सेल्ड, आठ सेल से सोलह सेल्ड स्टेज होती है, इसे मोरुला अवस्था कहा जाता है। और ये युग्मनज तथा कोरक खंड के बीच की अवस्था होती है। युग्मनज एवं कोरक खंड के बीच की अवस्था होती है, यानी कि जायगोट और ब्लास्टुला के बीच की अवस्था होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में देखे जाते हैं जो कई ऑप्शन लेकर आते हैं और उसका सही एक ऑप्शन होता है। वीर्य का तरल यानी कि शुक्रीय द्रव निर्मित होता है, जो शुक्राशय, शुक्र यानी कि सीमन होता है, सीमन कहाँ कहाँ से निकलकर इकट्ठा होता है तब सीमन का निर्माण होता है, शुक्रीय द्रव का निर्माण होता है। शुक्राशय, नंबर टू प्रोस्टेट, मूत्रमार्ग या बल्बो यूरेथ्रल ग्रंथि। तो यहाँ पर आपका सही ऑप्शन कमेंट कीजिए फटाफट। जो सीमन होता है वो कहाँ कहाँ किस किस चीज के स्रावण से बनता है। तो देखिए आपने सहायक जनन ग्रंथियां पढ़ी होंगी, तो सहायक जनन ग्रंथियों में एक शुक्राशय आता है जहां पर स्पर्म आकर इकट्ठे होते हैं और उन्हें पोषण प्रदान करता है और साथ में मैचुरेशन भी यहाँ पर होता है। प्रोस्टेट ग्रंथि से भी कुछ तरल स्रावित होते हैं जो क्षारीय होते हैं।
अगला होता है बल्बो यूरेथ्रल, इससे भी कुछ तरल स्रावित होते हैं जो वेजाइना को चिकना बनाते हैं। तो इस जो वीर होता है, वीर से ऑप्शन नंबर ए और बी और डी तुम्हारा फोर, फर्स्ट फर्स्ट सेकंड और फोर तीनों मिलाकर जो होते हैं वीर तरल का भाग बनाते हैं। तो इसलिए ऑप्शन नंबर आपका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number twenty one. Twenty one question क्या कहता है? Question number twenty one, amniotic द्रव की कोशिकाओं में निम्न में से किसकी उपस्थिति से भ्रूण शिशु का लिंग निर्धारण होता है? जो एमनियोटिक द्रव होता है जिसमें भ्रूण पड़ा रहता है माँ के गर्भाशय में, जो एमनियोटिक द्रव होता है भ्रूण को सूखने से बचाता है, और एमनियोटिक द्रव में कुछ सेल्स पाई जाती हैं जिसके माध्यम से हम यह पता लगा सकते हैं कि जो भ्रूण है, जो शिशु है, वो नर है या मादा है। ठीक है, तो ऑप्शन है आपके बारपिंड, लिंग गुणसूत्र, कियाजमेटा, प्रतिजन। तो सही ऑप्शन आप कमेंट करें फटाफट। तो आपका सही ऑप्शन है बारपिंड, यानी कि बार बॉडी जो होती हैं वो क्या करती हैं, उनकी प्रेजेंस के आधार पर हम पता लगा सकते हैं कि मेल होता है, मेल शिशु जो है वो मेल है या फीमेल है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number twenty two. Question number twenty two, निम्न में से निम्न में से कौन सी कौन सी नर जननांग सहायक ग्रंथि नहीं है? कौन सी नर जननांग सहायक ग्रंथि नहीं है? तो अभी पिछले क्वेश्चन में आपने आपको समझाया है कौन कौन सी ग्रंथियां पाई जाती है। तो यहाँ पर ऑप्शन देख लें सही से कि ऑप्शन नंबर वन है शुक्राशय, ऑप्शन नंबर सेकंड है एम्पुला या तुम्बिका, ऑप्शन नंबर सी प्रोस्टेट ग्रंथि, ऑप्शन नंबर डी बल्बो यूरेथ्रल ग्रंथि। तो देखिए अभी आपको बताया कि सीमन का जो निर्माण होता है वो शुक्राशय से होता है, प्रोस्टेट ग्रंथि से होता है, बल्बो यूरेथ्रल से होता है। तो कौन सी ग्रंथि संबंधित नहीं है नर से? तो वो है एम्पुला यानी कि तुम्बिका। तुम्बिका जो होती है वो फीमेल जन्य ग्रंथि कहलाती है, फीमेल जन्य ग्रंथियों में सम्मिलित की जाती है। और यहाँ पर नहीं ऑप्शन देखना था आपको, क्या देखना था? नहीं ऑप्शन। तो नहीं के हिसाब से तुम्बिका जो होती है वो फीमेल में पाई जाती है, मेल में नहीं पाई जाती। तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाता है। अगर आपको वीडियो सही लग रही है तो वीडियो को लाइक अवश्य करें और हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। और इंटर की NCERT के लिए, इंटर फर्स्ट ईयर की NCERT के लिए हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। आपके लिए समय समय पर वीडियो मिलते रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number twenty three, sorry twenty three.
एक शुक्राणु में आनुवांशिक भाग होता है। एक शुक्राणु में आनुवांशिक भाग होता है। तो देखिए जो आनुवांशिक भाग होता है वो कौन सा होता है? ऑप्शन है आपके मध्य भाग, पुच्छ, शीर्ष या संपूर्ण भाग में। ठीक है, जो स्पर्म होता है उसकी संरचना कुछ ऐसी होती है। ठीक है, ऐसे ये मध्य भाग होता है, ये उसका हेड रीजन होता है, ऊपर एक्रोसोम होता है, नीचे टेल निकली रहती है। ओके, टेल निकली रहती है। देखिए जो मध्य भाग होता है उसमें केंद्रक होता है। हमने आपको बताया है कि केंद्रक जो हेड रीजन होता है, केंद्रक वाला भाग क्या होता है? हेड रीजन। तो हेड रीजन में आपका केंद्रक होता है, केंद्रक में पाए जाते हैं गुणसूत्र। और यहाँ पर पूछा गया है कि एक शुक्राणु में आनुवांशिक भाग होता है, तो आनुवांशिक भाग क्या हो जाएगा? हेड हो जाएगा, यानी कि शीर्ष हो जाएगा। क्या ऑप्शन हो जाएगा आपका? शीर्ष। तो आपका सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, शीर्ष। ऊपर वाला भाग एक्रोसोम होता है जो गोल्जी बॉडी से बनता है, इसी में हार्मोन्स पाए जाते हैं, जिसे हाइलो न्यूरोमिनिडेज कहा जाता है या न्यूरोमिनिडेज कहा जाता है। ये जो होते हैं वो अंडाशय की अंडाणु जो होता है, अंडाणु की लेयर को तोड़ने का कार्य करते हैं। और उसके मध्य भाग में क्या पाए जाते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया, स्पाइरल कंडीशन में पाए जाते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया पाए जाते हैं। टेल भाग जो वाइब्रेटिंग की तरह कार्य करता है, कूड़े जैसा होता है, आगे मोटा होता है, लास्ट में पतला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। देखिए शुक्राणु में, शुक्राणु के मध्य भाग में पाया जाता है। मध्य भाग में क्या पाया जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी बॉडी, अंतःद्रव्यी जालिका या एंजाइम। अभी हमने आपको बताया है कि शुक्राणु की संरचना भी बताई थी, उसमें बताया था। तो सही ऑप्शन कमेंट कीजिए फटाफट। इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए, माइटोकॉन्ड्रिया। तो इसके मध्य भाग में जो होते हैं वो माइटोकॉन्ड्रिया पाए जाते हैं स्पाइरल कंडीशन में, जो स्पर्म को स्विमिंग के लिए एनर्जी सोर्स का कार्य करते हैं और एनर्जी प्रदान करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर twenty five, twenty four हो गया, ट्वेंटी फाइव। निषेचित अंडे का परिवर्धन होता है। जब फेलोपियन नलिका में अंडे का निषेचन हो जाता है, उसके बाद में जो भ्रूण होता है उसका डेवलपमेंट कहाँ होता है, ये आपको बताना है। तो इसका ऑप्शन नंबर ए है अंडाशय में, ऑप्शन नंबर बी गर्भाशय में, ऑप्शन नंबर सी अंडवाहिनी में, ऑप्शन नंबर डी योनि में। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी गर्भाशय में।
इसका सही ऑप्शन होगा गर्भाशय में। ओके, गर्भाशय में ही इम्प्लांटेशन होता है सातवें दिन और धीरे धीरे वृद्धि होती है और उसमें गैस्ट्रुला अवस्था आती है। गैस्ट्रुला अवस्था के बाद तीन जर्म लेयर का निर्माण हो जाता है और उनसे विभिन्न प्रकार के अंगों का निर्माण हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number twenty six. Question number twenty six, मादा मादा में यौवन आरंभ की आयु है। यौवन आरंभ का मतलब होता है कि द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का निर्माण होना, द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का प्रदर्शित करना या मेंस्ट्रुअल साइकिल का स्टार्ट होना, इसे यौवन आरंभ कहा जाता है। वह उम्र जब लड़कियों की यानी कि मादाओं की आवाज़ सुरीली हो जाती है, त्वचा ग्लोए हो जाती है, त्वचा पर वसा का जमाव होने लगता है और लड़कियां खूबसूरत लगने लगती हैं, वह अवस्था जो होती है यौवन आरंभ अवस्था कहलाती है। तो ये उम्र जो होती है पंद्रह वर्ष। ऑप्शन सही क्या है? ऑप्शन देखिए, पंद्रह वर्ष, बारह वर्ष, सोलह वर्ष या फिर अठारह वर्ष। तो लड़कियों में जो होता है लड़कों की तुलना में पहले यौवन आरंभ या आ जाता है। तो लड़कों का होता है तेरह से पंद्रह वर्ष की आयु और लड़कियों में होता है बारह से तेरह वर्ष। तो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन ऑप्शन नंबर बी, बारह से तेरह वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number twenty seven, sorry question number twenty seven, corpus luteum कहाँ स्थित होता है? अभी क्वेश्चन आया था कि कार्पस ल्यूटियम कहाँ स्थित होता है। तो कार्पस ल्यूटियम जो होता है इसका सही ऑप्शन आपको बताना है, गर्भाशय में, योनि में, अंडाशय में, वृषण में। जो कार्पस ल्यूटियम होता है वो होता है अंडाशय में। यहाँ पर अंडाशय का चित्र दिखाया गया है। ये चित्र मैंने इसलिए डाला ताकि आपको समझने में कठिनाई कम हो। ओके, तो ये देखिए आप, अंडाशय का चित्र दिखाया गया है। तो अंडाशय में जो ग्राफियन पुटिकाएं होती हैं, यानी कि प्रीमोडियल फोलिकल दिखाया गया है, फिर ये वृद्धि करके धीरे धीरे क्या बनाती हैं, एक मैच्योर फोलिकल का निर्माण करती हैं, जो चौदहवें दिन अंडोत्सर्ग होता है और अंडे उत्सर्ग के बाद क्या निकलता है, एक हमें मिलता है सेकेंडरी ऊसाइट मिलता है। सेकेंडरी ऊसाइट के बाद में जो रेप्चर्ड ग्राफियन फोलिकल होती है वो एक संरचना का निर्माण करती है जिसे कार्पस ल्यूटियम कहा जाता है, जिसे कार्पस ल्यूटियम कहा जाता है। ये आगे चलकर कार्पस ल्यूटियम से कार्पस एल्बुकेंस बन जाती है। और जब प्रोजेस्टेरॉन, जो कार्पस ल्यूटियम से प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन्स निकलता है, उसका लेवल जब लो हो जाता है, कम निकलने लगता है, तभी ये विघटित होने लगती है और विघटित होने के बाद ऋतुस्राव का निर्माण होता है और उसके बाद में फिर से एक न्यू मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, यानी कि ट्वेंटी एट। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट कह रहा है कि सर्टोली कोशिकाएँ कहाँ उपस्थित होती हैं? ये क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है और बहुत सारे एग्जाम में, चाहे वो नीट हो, चाहे वो इंटरमीडिएट की बोर्ड परीक्षा हो या फिर बीएससी के बच्चे हों, उन सभी में ये सब बहुत बहुत बार ये क्वेश्चन ट्रेंड किया जाता है ऑब्जेक्टिव में। वो कहते हैं सर्टोली कोशिकाएँ कहाँ उपस्थित होती हैं? तो सही ऑप्शन आपका अब हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वृषण। सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वृषण, यानी कि टेस्टिस। टेस्टिस में सर्टोली सेल्स पाई जाती हैं और जो न्यूट्रिशन देती हैं किनको, स्पर्म को न्यूट्रिशन देने का कार्य करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number twenty nine. Question number twenty nine, ये देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में अच्छे अच्छों के दिमाग हिल जाते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, ध्रुवीय कोशिकाएँ बनती हैं। ध्रुवीय कोशिकाएँ यानी कि पोलर बॉडीज या पोलर सेल्स बनती हैं। ऑप्शन नंबर ए अंड जनन में, ऑप्शन नंबर बी शुक्र यानी कि शुक्राणु जनन में, ऑप्शन नंबर सी युग्मक जनन में, ऑप्शन नंबर डी शुक्र कायांतरण में। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा, इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। जो यहाँ पर जो चित्र दिखाया गया है वो ऊजेनेसिस यानी कि अंड जनन का दिखाया गया है। इसके माध्यम से आपको समझाएँगे कि जो पोलर बॉडी होती है वो कहाँ पे बनती है। जब हमारी ग्राफियन पुटिका जो होती है उसके अंदर वाली प्रीमोडियल जर्म सेल्स वो क्या करती हैं, वृद्धि और विभाजन यानी कि मल्टीप्लिकेशन द्वारा, माइटोसिस डिवीजन द्वारा बहुत सारी सेल्स का निर्माण करते हैं जिन्हें ऊगोनिया कहा जाता है। और ऊगोनिया ग्रोथ फेज में आने के बाद वो फर्स्ट माइटोटिक डिवीजन करते हैं, जिसके फलस्वरूप प्राइमरी ऊसाइट और फर्स्ट पोलर बॉडी का निर्माण होता है। यहाँ पर ये डिवीजन जो होता है वो अर्धसूत्री यानी कि मियोटिक डिवीजन कहलाता है। मियोटिक डिवीजन के फलस्वरूप हैप्लोइड सेकेंडरी ऊसाइट बनता है और क्या बनता है, फर्स्ट पोलर बॉडी बनती है। अब सेकेंडरी ऊसाइट जो होता है वो हैप्लॉइड होता है और प्राइमरी ऊसाइट जो होता है वो डिप्लॉयड होता है। ये बात आप जरूर ध्यान रखें क्योंकि ये कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि प्राइमरी ऊसाइट वो होती है डिप्लॉयड होती है कि हैप्लॉयड होती है, द्विगुणित होती है या अगुणित होती है। तो यहाँ पर आप याद रखें कि प्राइमरी ऊसाइट जो है वो डिप्लॉयड होती है। अब second maturation, maturation second division होता है जब, तब क्या होता है कि जो सेल थी सेकेंडरी ऊसाइट वो हैप्लॉयड थी, तो उसमें फिर से डिवीजन होता है, समसूत्री विभाजन होता है। कौन सा डिवीजन होता है? समसूत्री यानी कि माइटोसिस डिवीजन होता है।
माइटोसिस डिवीजन के फलस्वरूप सेकेंड पोलर बॉडी बनती है। अगर आपसे पूछा जाता है कि ऊजेनेसिस में कितनी पोलर बॉडी बनती है तो टू बनती है। प्राइमरी ऊसाइट कैसा होता है? हेप्लॉइड होता है, डिप्लॉइड होता है। सेकेंडरी ऊसाइट कैसा होता है? हेप्लॉइड होता है। पोलर बॉडी कैसी होती हैं? हेप्लॉइड होती हैं। ओके, यहाँ पर जो पोलर बॉडी बनती है वो गुणसूत्रों को आधा करने के लिए यानी कि क्रोमोसोम को हाफ करने के लिए होते हैं, डिवीजन होता है। और जो सेकेंड मैच्योरेशन डिवीजन होता है उसके फलस्वरूप ओवम का निर्माण होता है, यानी कि उसे ऊटाइड कहा जाता है। और जो सेकेंडरी मैच्योरेशन डिवीजन होता है वो स्पर्म के सेकेंडरी oocyte में प्रवेश करने के बाद ही होता है। इसके फलस्वरूप सेकेंड पोलर बॉडी बनती है और ये पोलर बॉडी आगे चलकर विघटित हो जाती हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्टी। काफ़ी मज़ेदार क्वेश्चन है, श्रृंखला में बने रहिए, आपके लिए हम लाते रहेंगे एनसीईआरटी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए question number thirty most important question है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, एकदम झक्कास वाला। सौ प्राथमिक अंडकों यानी कि ऊटाइड, सौ प्राथमिक अंडकों से कितने अंडाणु बनेंगे? इसके बात हो रही है प्राइमरी ऊसाइट की बात हो रही है। ओके, यहाँ हिंदी थोड़ी अजीब है बायोलॉजी की और इंग्लिश थोड़ी सिंपल लग जाती है, ठीक है। तो सौ प्राइमरी अंडकों यानी कि ऊसाइट से कितने अंडाणु बनेंगे? तो अभी आपने देखा कि पोलर बॉडी बन रही थी, उससे कुछ नई प्रॉब्लम थी, और वहाँ पर हमें पूछा जा रहा है कि अंडाणु यानी कि ओवम कितने बनेंगे। तो हमने देखा वहाँ पर प्राइमरी उस जो ऊसाइट था उससे एक ही अंडाणु बन रहा था, तो यानी कि सौ प्राइमरी ऊसाइट से कितने अंडाणु बनेंगे? तो हंड्रेड बनेंगे। यहाँ पे ऑप्शन आपका सही क्या हो जाएगा? हंड्रेड हो जाएगा, क्योंकि एक कोशिका से सिर्फ एक ही अंडाणु बनता है। और अगर स्पर्म की बात करेंगे तो सौ प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट से बनेंगे फोर हंड्रेड, यानी कि चार सौ स्पर्म बनेंगे। ओके, ध्यान रखना ये बात को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number thirty one. Thirty one question क्या कहता है? स्तनधारी के वृषण की कोशिकाएं जो शुक्राणुओं को पोषण प्रदान करती हैं। बहुत बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, इसीलिए हमने आपको ये क्वेश्चन बार बार रिपीट करके दिया है। ओके, इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन बताएंगे फटाफट आप लोग। ऑप्शन नंबर ए है लीडिंग कोशिकाएं, ऑप्शन नंबर बी सर्टोली कोशिकाएं, ऑप्शन नंबर सी अंतराली कोशिकाएं, ऑप्शन नंबर डी जनन कोशिकाएं। क्या आपका सही ऑप्शन होगा? सर्टोली कोशिकाएं सही ऑप्शन होगा? सही होगा तो कमेंट कीजिए फटाफट।
जो लोग सर्टोली कोशिकाओं से संबंधित हैं तो उनका सही ऑप्शन होता है सर्टोली कोशिकाएं। इसका सही ऑप्शन है सर्टोली कोशिकाएं। ये कहाँ पाई जाती हैं? वृषण में पाई जाती हैं। इससे स्पर्म क्या करते हैं? न्यूट्रिशन लेते हैं। देखिए यहाँ पर दिखा कि शुक्राणु को पोषण कहाँ से मिलता है? शुक्राणु को पोषण मिलता है सर्टोली कोशिकाओं से। और लीडिंग कोशिकाओं का क्या कार्य होता है? ये अंतःस्रावी ग्रंथि की तरह कार्य करती हैं। और ये कौन सा हार्मोन्स निकालती हैं? एंड्रोजन हार्मोन्स निकालती हैं। ओके, अंतरा कोशिका, अंतराली जो कोशिकाएं होती हैं वो भी लीडिंग कोशिकाओं का दूसरा नाम होता है, ये इंटरस्टिशियल सेल कहा जाता है। ओके, जर्म सेल यानी कि जर्मिनल एपिथेलियम होती हैं, उनसे शुक्राणु का निर्माण होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन फिर से आ गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत मजेदार क्वेश्चन है, इसे आप देखेंगे तो मजा आ जाएगा। ठीक है, अभी हमने आपको समझाया था oogenesis, same to same spermatogenesis होता है, यानी कि शुक्राणु जनन की अवस्थाएं होती हैं, उनका सही क्रम बताना है आपको। शुक्राणु जनन की अवस्थाओं का सही क्रम बताना है आपको। तो शुक्राणु जनन जो होता है वो सबसे पहले क्या बनता है उसमें, जो प्रीमोडियल जर्म सेल्स होती है उससे बनता है स्पर्मेटोगोनिया। क्या बनता है? स्पर्मेटोगोनिया। और स्पर्मेटोगोनिया से बनते हैं स्पर्मेटोसाइट, और स्पर्मेटोसाइट से बनते हैं स्पर्मेटिड्स, और स्पर्मेटिड्स से कायांतरण के द्वारा का निर्माण होता है, कायांतरण के द्वारा यानी कि स्पर्मिएशन के द्वारा होता है स्पर्म का निर्माण, यानी कि शुक्राणु का निर्माण होता है। तो यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिल रहा है कि स्पर्मेटोगोनिया, स्पर्मेटोसाइट, फिर स्पर्मेटिड्स, शुक्राणु। अगला देखते हैं स्पर्मेटिड्स, अरे ये तो बाद में बनता है। स्पर्मेटोसाइट तो ये भी नहीं होगा। स्पर्मेटोगोनिया, स्पर्मेटिड्स गलत। स्पर्मेटोसाइट, स्पर्मेटोगोनिया, तो स्पर्मेटोगोनिया पहले बनती है, तो ऑप्शन नंबर आपका सही हो जाएगा ए, ऑप्शन नंबर ए सही है, इकतीस का ए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू और थर्टी फोर, दोनों क्वेश्चन साथ साथ में आ गए हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, मानव शुक्राणु के किस भाग में एंजाइम पाए जाते हैं? बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार ट्रेंडिंग में आया है क्वेश्चन। मानव शुक्राणु के किस भाग में एंजाइम पाए जाते हैं? ग्रीवा, ऑप्शन नंबर बी मध्य भाग, ग्रीवा यानी कि नेक होता है, मध्य भाग, ऑप्शन नंबर सी पूंछ यानी कि tail, option number D acrosome, head के अगले वाला रीजन। कमेंट कीजिए फटाफट। देखिए ग्रीवा में जो होते हैं वो माइटोकॉन्ड्रिया पाए जाते हैं। ग्रीवा के पास सेंट्रियोल होता है, सॉरी ग्रीवा के पास सेंट्रियोल होता है, और ग्रीवा के जस्ट बाद आता है मध्य भाग, तो मध्य भाग में माइटोकॉन्ड्रिया पाए जाते हैं। टेल फ्री होती है जो तैरने में काम करती है, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा एक्रोसोम। एक्रोसोम में ही हार्मोन्स पाए जाते हैं जो स्पर्म को अंडाणु में प्रवेश करने के लिए हेल्प करते हैं। अगला क्वेश्चन है थर्टी थ्री। थर्टी थ्री क्वेश्चन क्या कह रहा है कि इंडोमेट्रियम पाई जाती है। इंडोमेट्रियम कहाँ पाई जाती है? जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए।
इंडोमेट्रियम कहाँ पाई जाती है? मूत्राशय में, योनि में, गर्भाशय में, अंडवाहिनी में। तो इसका सही ऑप्शन कमेंट कीजिए फटाफट। इसका सही ऑप्शन है option number C, option number C. देखो मूत्राशय से जनन से कोई संबंध नहीं होता है, ठीक है, और योनि का कोई संबंध नहीं होता है। हाँ, योनि का सिर्फ यही कार्य है स्पर्म को इंजेक्ट करवाना और स्पर्म को गर्भाशय तक पहुंचाना। तो इंडोमेट्रियम जो होती है वो गर्भाशय में पाई जाती है और ये इंडोमेट्रियम में ही जो भ्रूण होता है वो सातवें दिन इम्प्लांटेशन कहाँ होता है? इंडोमेट्रियम में होता है। और भ्रूण कहाँ रहता है? गर्भाशय में रहता है। तो इंडोमेट्रियम कहाँ पाई जाती है? गर्भाशय में। गर्भाशय में तीन लेयर पाई जाती हैं, एक होता है इंडोमेट्रियम, एक होता है मीजोमेट्रियम, एक होता है पेरीमेट्रियम। ठीक है, अगला क्वेश्चन बात करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, question number thirty four. Thirty four क्या कहता है? Sorry, question number thirty four, acrosome की अनुपस्थिति में शुक्राणु क्या नहीं कर पाएगा? भाई यहाँ पर देखिए क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन दिया गया है कि शुक्राणु में अगर एक्रोसोम को हटा दिया जाए या जिन शुक्राणुओं में एक्रोसोम नहीं पाया जाता है तो शुक्राणु क्या नहीं कर पाएगा भाई? पहला ऑप्शन नंबर वन है कि भोजन प्राप्त नहीं कर सकेगा, या गतिशील नहीं होगा, या अंड भेदन नहीं कर पाएगा, कर सकेगा, या ऊर्जा प्राप्त नहीं कर सकेगा। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। देखिए एक्रोसोम का भोजन प्राप्त करने से कोई संबंध नहीं है और एक्रोसोम गतिशील नहीं, गतिशील तो टेल से तोड़ते हैं। ऊर्जा प्राप्त करने के लिए माइटोकॉन्ड्रिया मध्य भाग की आवश्यकता होती है, एक्रोसोम का कोई भाग नहीं होता। अगर एक्रोसोम नहीं होगा तो स्पर्म जो होंगे वो अंडाणु में भेदन नहीं कर सकेगा। एक्रोसोम में ही एंजाइम पाए जाते हैं जो अंडाणु में भेदन यानी कि अंडाणु में प्रवेश को बनाते हैं, एंजाइम के द्वारा अंडाणु की भित्ति को तोड़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर 35, प्रोजेस्टेरॉन स्रावित होता है। प्रोजेस्टेरॉन क्या है? ये प्रेगनेंसी को बनाए रखने वाला हार्मोन्स होता है, ये अपरा के माध्यम से जाता है, ठीक है, भ्रूण के पास। तो देखिए प्रोजेस्टेरॉन कहाँ से स्रावित होता है? ऑप्शन नंबर ए है ग्राफियन पुटिका से, सॉरी 35 क्वेश्चन लॉक करना भूल गए, 35 क्वेश्चन नंबर 35, प्रोजेस्टेरॉन स्रावित होता है ग्राफियन पुटिका से, अपरा से, गर्भाशय से, कार्पस ल्यूटियम से।
अभी आपको कई बार ये क्वेश्चन बता चुके हैं। ग्राफियन पुटिका कहाँ पाई जाती है? आपको बताया अंडाशय में पाई जाती है, जो अंडोत्सर्ग के बाद बनती है। ग्राफियन पुटिका जो अपरा होता है, अपरा जो होता है गर्भाशय से भ्रूण को जोड़ने का कार्य करता है। गर्भाशय से, गर्भाशय क्या होता है? गर्भाशय में भ्रूण रहता है। कार्पस ल्यूटियम क्या होती है? जो कार्पस ल्यूटियम होती है वो अंडोत्सर्ग के बाद बनने वाली संरचना होती है। तो आपका सही ऑप्शन हो जाएगा option number D, corpus luteum. Corpus luteum से प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन्स निकलता है जो प्रेगनेंसी को बनाए रखता है। ओके, क्वेश्चन नंबर 36 की बात करेंगे। लीडिंग कोशिकाएं संबंधित हैं। लीडिंग कोशिकाएं कहाँ पाई जाती हैं? अभी तो यहाँ पर वृषण ऑप्शन है नहीं, तो आपका दिमाग खराब हो गया होगा कि लीडिंग कोशिकाएं किससे संबंधित हैं। ऑप्शन नंबर ए है शुक्रजन नलिकाओं से, ऑप्शन नंबर बी अपरा से, ऑप्शन नंबर सी गर्भाशय से, ऑप्शन नंबर डी यकृत से। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, शुक्रजनन नलिकाओं से संबंधित होती हैं। वृषण में क्या पाई जाती हैं? शुक्रजनन नलिकाएं पाई जाती हैं। जो शुक्रजनन नलिकाएं होती हैं, शुक्रजनन नलिकाओं के जो एरिया होता है इंट्रास्टिशियल सेल वहां पाई जाती हैं, उन्हें हम लीडिंग सेल्स भी कहा जाता है। और इन्हीं से लिंग हार्मोन्स निकलता है जो हमारे शुक्राणु जनन को प्रेरित करता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। क्वेश्चन नंबर 36 गया, 37 और 38 दोनों क्वेश्चन एक साथ में है। बताइए, 16 कोश की अवस्था में भ्रूण क्या कहलाता है? अभी हमने आपको क्रम से बताया था, zygote, blast, zygote, morula, blastula, gastrula, ये सब अवस्थाएं क्रम से बताई थी। तो यहाँ पर ऑप्शन आपका क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए मोरुला होगा, ऑप्शन नंबर बी गैस्टुला होगा, ऑप्शन नंबर डी ब्लास्टुला होगा, ऑप्शन नंबर डी जाइगोट होगा। जाइगोट यानी कि युग्मनज। तो देखो 16 कोश की जो अवस्था होती है, अवस्था में भ्रूण क्या कहलाता है? मोरुला कहलाता है। अभी हमने बताया बॉल शेप्ड स्ट्रक्चर होती है जो हालो नहीं होती है, ठोस होती है, ठोस गेंद का गुच्छा होता है, ठोस सेलों का गुच्छा होता है जिसे मोरुला कहते हैं, पापारुला नहीं मोरुला। ओके, आप, आप क्वेश्चन नंबर 38 की बात करेंगे। एक्रोसोम का निर्माण होता है। जब आपको हमने माइटोकॉन्ड्रिया जब समझाया था अभी, आ, स्पर्म की स्ट्रक्चर समझाई थी, उसमें आपको बताया था जो एक्रोसोम का निर्माण होता है केंद्रक से होता है या गोल्जी काय से होता है या माइटोकॉन्ड्रिया से होता है या इन सभी से होता है। बताइए फटाफट कमेंट कीजिए। इतना आसान सा क्वेश्चन अगर नहीं आपसे हो रहा है तो आपने अभी तक वीडियो देखी वो आपका देखने के लिए कुछ फायदा नहीं है, इसलिए वीडियो को ध्यान से समझिए और देखिए, इसकी मत कीजिए बिल्कुल।
तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा गोल्जी काय। गोल्जी बॉडी को इसके इंग्लिश में गोल्जी बॉडी भी कहते हैं। तो गोल्जी काय से एक्रोसोम का निर्माण होता है और माइटोकॉन्ड्रिया जो होते हैं मध्य भाग पर आ जाते हैं और केंद्रक जो होता है वो हेड रीजन में रहता है और ये गुणसूत्रों को कैरी करता है, जिससे हमारे आनुवांशिक पदार्थों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में पहुंचाने का कार्य भी करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो हमारे वीडियो को लाइक अवश्य करें और फ्री में NCERT पैटर्न या NCERT के क्वेश्चन एमसीक्यूज पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। NCERT के एमसीक्यूज के लिए यूट्यूब पर बहुत सारे चैनल हैं जो दो हज़ार, तीन हज़ार फीस चार्ज करते हैं और हम आपके लिए फ्री में लेकर आते हैं, लेकर आएंगे। Question number thirty nine, question number thirty nine, भ्रूण में होने वाला विभाजन है। ठीक है, हमारे शरीर की दो प्रकार की कोशिकाएं पाई जाती हैं, एक सोमेटिक सेल्स होती हैं, एक होती हैं जर्म सेल्स होती हैं। ठीक है, एक कौन सी होती हैं? जर्म सेल्स होती हैं। तो सोमेटिक सेल्स में जो होता है वो समसूत्री विभाजन होता रहता है और जर्म सेल्स में जो होता है वो अर्धसूत्री विभाजन होता है। ठीक है, जब जाइगोट बन जाता है तो कौन सी अवस्था चालू हो जाती है? भ्रूण अवस्था चालू हो जाती है। वहां पर युग्मनज, युग्मक अवस्था में क्या होता है? अर्धसूत्री विभाजन चलता है, जिससे युग्मक का निर्माण होता है। अब यहाँ पर भ्रूण जो है, भ्रूण से किसका निर्माण होगा? शारीरिक कोशिकाओं का, यानी कि सोमेटिक सेल्स का। तो कौन सा विभाजन चलेगा? समसूत्री विभाजन चलेगा। भ्रूण में होने वाला विभाजन कौन सा होता है? समसूत्री, यानी कि माइटोसिस डिवीजन चलेगा। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर्टी और लास्ट क्वेश्चन की एमसीक्यू की बात करेंगे। अंडाणु जनन के दौरान वे रचनाएं जो अंडे से अलग होती हैं कहलाती हैं। अंडाणु जनन की, ये पूछ रहे हैं, अंडाणु जनन के दौरान वे रचनाएं जो अंडे से अलग होती हैं कहलाती हैं। अंडे से अलग होती हैं कहलाती हैं। बताइए फटाफट। पोलर बॉडी, द्वितीयक इंडोस्पर्म या हेरिंग बॉडी या फिर हेला कोशिकाएं। क्या क्या ऑप्शन दे रखे हैं, जल्दी कमेंट कीजिए क्वेश्चन आंसर फटाफट कमेंट कीजिए। ये क्वेश्चन कई बार समझा चुके हैं आपको हमने, शुक्राणु जनन जो अंडाणु जनन था उसमें पूरा डिटेल में समझाया था आपको। ठीक है, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा पोलर बॉडी, यानी कि ध्रुवीय कोशिकाएं, ध्रुवीय काय जो होती है वो अंडाणु जनन में, अंडाणु जनन में क्या करती हैं, अंडे से अलग होती हैं। ठीक है, पोलर बॉडी। इसी के साथ में जो एमसीक्यू समाप्त होता है। अब हम बात करेंगे फिल इन द ब्लैंक की। तो आप कमेंट करके ये बताएंगे कि आपको फिल इन द ब्लैंक वाले क्वेश्चन सही लगते हैं या एमसीक्यूज वाले क्वेश्चन सही लगते हैं। उसी के आधार पे आपके लिए वीडियो हम बना के शेयर करते रहेंगे।
देखिए ऑप्शन नंबर हाँ फिल इन द ब्लैंक में क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन आया है, जो कहता है मानव उत्पत्ति वाला है। मानव का जो उत्पत्ति यानी कि निर्माण होता है वो किस मेथड से होता है? लैंगिक द्वारा होता है या अलैंगिक द्वारा होता है? ऑप्शन कमेंट कीजिए फटाफट। जो मानव होता है वो लैंगिक उत्पत्ति वाला जीव होता है। कौन सी उत्पत्ति वाला? लैंगिक उत्पत्ति वाला। ओके, कैसा है? लैंगिक वाला। तो यहाँ पर सही ऑप्शन क्या होगा? लैंगिक। मानव है अंड प्रजक, सजीव प्रजक या अंड जरायुज? तो हमने अभी आपको शुरुआत में ही समझाया था कि मनुष्य जो होता है वो सजीव प्रजक होता है, यानी कि विविपेरस होता है। मनुष्य जो होता है अंडे नहीं देता है, नहीं अंड जरायुज, अंडे बच्चे देने वाला। तो कैसा होता है? सजीव प्रजक यानी कि बच्चे देने वाला, विविपेरस होता है। 43 क्वेश्चन की बात करेंगे। मानव में निषेचन होता है, आंतरिक होता है या बाह्य होता है? तो देखिए आपकी जानकारी के लिए बता दें, जितने भी जलीय जीव होते हैं, ठीक है, मतलब जनरली अक्वेटिक एनिमल यानी कि जलीय जीवों में निषेचन जो होता है वो बाह्य होता है। मानव कैसा है? मानव फुली डेवलप्ड एनिमल यानी कि जंत या प्राणी कह सकते हैं। तो मानव फुली डेवलप्ड होने की वजह से क्या होता है कि इसमें बाह्य नहीं आंतरिक निषेचन पाया जाता है। कैसा निषेचन पाया जाता है? आंतरिक निषेचन पाया जाता है। तो इसका सही ऑप्शन भरा जाएगा आंतरिक निषेचन होता है। क्वेश्चन नंबर 44 की बात करेंगे। नर एवं मादा युग्मक होते हैं, अगुणित होते हैं या द्विगुणित होते हैं? देखिए गैमीट जितने भी होते हैं, चाहे वो प्लांट के हों, चाहे वो एनिमल के हों, चाहे एक्वेटिक एनिमल हो, चाहे टर्रेस्ट्रियल एनिमल होता है, गैमीट जो होते हैं वो हैप्लॉइड ही होते हैं। कैसे होते हैं? आगुणित होते हैं। ठीक है, आगुणित यानी कि हैप्लॉइड होते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर 45, युग्मनज होता है। देखिए अब देखिए युग्मनज कैसे बनता है? तो एक प्रोसेस होता है एम्ब्रियोजेनेसिस में जिसे कहते हैं स्पर्मेटोजेनेसिस। स्पर्मेटोजेनेसिस सॉरी फर्टिलाइजेशन यानी कि निषेचन। निषेचन के माध्यम से नर मादा युग्मकों का संलयन होता है, संयुग्मन होता है, जिसके माध्यम से द्विगुणित संरचना का निर्माण होता है, जिसे युग्मनज कहा जाता है। तो युग्मनज कैसा होता है? द्विगुणित यानी कि डिप्लॉयड होता है, चाहे वो प्लांट का युग्मनज हो चाहे वो ह्यूमन का। तो कैसे होंगे? डिप्लॉयड होंगे। जाइगोट जितने भी होंगे वो डिप्लॉयड होंगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है 46, गर्भाशय की आंतरिक परत कहलाती है। अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको समझाया था, आंतरिक परत कहलाती है। तो गर्भाशय में जो आंतरिक परत होती है वो इंडोमेट्रियम होती है और इसकी बीच वाली जो परत होती है मा, मायोमेट्रियम होती है और जो बाह्य परत होती है वो पेरीमेट्रियम होती है। ओके, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा इंडोमेट्रियम। अगला क्वेश्चन है 47, शुक्राणुओं को पोषण देती हैं। ये क्वेश्चन बहुत बार ट्रेंड हुआ है। ये क्वेश्चन, ये देखो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शुक्राणुओं में पोषण, शुक्राणु को पोषण देती हैं लीडिंग कोशिकाएं या सर्टोली कोशिकाएं? तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा सर्टोली कोशिकाएं। जो लीडिंग कोशिकाएं होती हैं वो एंड्रोजन हार्मोन्स का स्रावण करती हैं या उसे टेस्टोस्टेरोन भी कह सकते हैं। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे हम, question number forty eight. Question number forty eight है ऋतुस्राव यानी कि मेंस्ट्रुअल फ्लो। ओके, ये ऋतुस्राव वही है, तीन दिन समस्या होती है महिलाओं को, लड़कियों को, ऋतुस्राव यानी कि मेंस्ट्रुअल फ्लो की कमी से होता है। यहाँ पर आपको बताना है किस हार्मोन्स की कमी से मेंस्ट्रुअल फ्लो यानी कि ऋतुस्राव यानी कि आ, इसका और एक नाम होता है ऋतुस्राव, आर्तव चक्र, ठीक, हाँ, ऋतुस्राव यानी कि मेंस्ट्रुअल फ्लो। तो प्रोजेस्टेरोन होता है कि ऑक्सीटोसिन होता है? तो इसका सही हमने कहा था कार्पस ल्यूटियम से प्रोजेस्टेरोन जो हार्मोन्स निकलता है वो प्रेगनेंसी बनाए रखता है। कभी-कभी क्या होता है कि जो भ्रूण होता है वो दो तीन महीने का होता है और किसी कारणवश कार्पस ल्यूटियम से प्रोजेस्टेरॉन हार्मोन्स निकलना कम हो जाता है, उस वजह से तृतीय मंथ में जो भ्रूण होता है वो ब्लीडिंग के कारण गिर जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो प्रोजेस्टेरॉन भरा जाएगा, प्रोजेस्टेरॉन की कमी से होता है ऋतुस्राव, ठीक है। अब बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 49 की। स्तनियों में दुग्ध स्रावण से संबंधित है। जो स्तनधारी जीव होते हैं उनमें दुग्ध स्रावण के लिए कृत्रिम इंजेक्शन भी मिलते हैं पशुओं को लगाने के लिए, उनमें भी शायद यही पाया जाता होगा, शायद वेटनरी के बारे में मुझे जानकारी नहीं है। तो यहाँ पर देखिए स्तनियों में दुग्ध स्रावण से संबंधित है ऑक्सीटोसिन, प्रोलैक्टिन क्या होता है? तो देखिए ऑक्सीटोसिन जो होता है वो गर्भाशय में संकुचन के लिए दिया जाता है प्रसव के समय, तो इसका सही ऑप्शन हो जाए प्रोलैक्टिन। देखिए जब भी लैक्टिन की बात की जाए, लैक्टोज की बात की जाए, प्रोटीन हो चाहे शर्करा हो, तो ये सब कहाँ पाई जाती हैं? दुग्ध में पाई जाती हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी की बात करेंगे। सोलह कोश की अवस्था में भ्रूण कहलाता है। जो सोलह कोश की अवस्था का भ्रूण होता है वो क्या कहलाता है? सोलह कोश की अवस्था का भ्रूण जो होता है वो मोरुला कहलाता है। क्या कहलाता है? मोरुला। ब्लास्टुला तो इसके बाद की अवस्था होती है जो गर्भाशय में इम्प्लांटेशन के समय की अवस्था होती है। ये सातवें दिन जो होता है गर्भाशय में इम्प्लांटेशन करता है। हमें आपको हमारी वीडियो कैसी लगी ये ज़रा कमेंट कीजिए और हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिए और फ्री में NCERT पढ़ने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you, धन्यवाद। Thank you for watching. Video में लास्ट तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।